दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में फेसबुक ऐप जो है वो हैंग करता है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे? आप अपने फ़ोन में फेसबुक ऐप चला रहे होते हैं, अचानक से वो क्रैश हो जाता है, बंद हो जाता है अपने आप ही, या फिर जो है वो एक ही जगह रुक जाता है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे? सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको चले जाना है अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आप यहाँ पर ऊपर लिख करके सर्च कर लीजिएगा फेसबुक। ओके, फेसबुक लिख करके सर्च करेंगे तो आपको फेसबुक दिखा देगा। और अगर आपके फोन में फेसबुक ऐप का अपडेट आया हुआ है तो आपको सबसे पहले तो क्लिक करके यहां पर इसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आप देखिए आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं। अगर फिर भी नहीं सॉल्व हुई तो आपको क्या करना है, आपको चले जाना है अपने फोन की सेटिंग्स में। ओके, सेटिंग्स में जाने के बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले तो चेक कर लेना है आपके में सिस्टम अपडेट तो नहीं आया हुआ है। अगर सिस्टम अपडेट आया हुआ है तो आप अपने फोन को पहले तो अपडेट कर लीजिए, मतलब फोन में सिस्टम अपडेट जो भी आया है वो कर लीजिए, उसके बाद आप चेक करिए। लेकिन अगर फिर भी नहीं सॉल्व होती है प्रॉब्लम तो आपको क्या करना है, यहाँ पे करना है नीचे की ओर स्क्रॉल, यहाँ पर क्लिक करना है ऐप्स पर, मैनेज ऐप्स पर, और यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पे आपको फेसबुक जो है वो सर्च कर लेना है। फेसबुक सर्च करेंगे आपको फेसबुक ऐप दिखाएगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले क्लियर डाटा पर क्लिक करके क्लियर कैशे कर देना है। क्लियर कैशे करने के बाद आप ओके कर दीजिए। उसके बाद आप फेसबुक को फोर्स स्टॉप कर दीजिए, ठीक है, यहाँ पे फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके ओके कर दीजिए। और उसके बाद आप अपना फेसबुक ऐप अपना चला करके देखिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जानी चाहिए। बट अगर फिर भी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुई तो आप क्या करिए, आपको सिंपली यहाँ पे जो है क्लियर ऑल डाटा का एक ऑप्शन दिखा रहा होगा, इस पे क्लिक करके यहाँ पे ओके कर दीजिए। इससे होगा क्या, आपकी जो भी आईडी फेसबुक में लॉगिन होगी वो आईडी आपकी हट जाएगी, लॉग आउट हो जाएगी। आपको फिर से अपना आईडी जो भी आपका नंबर है और पासवर्ड डाल करके लॉगिन करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके कर देंगे, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बट अगर फिर भी नहीं होती है तो आपको एक फाइनल सॉल्यूशन क्या करना है, आपको सिंपली अपने फोन को एक बार रीबूट या फिर रीस्टार्ट कर लेना है और उसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम सही हो जाएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।